Hi everyone, in this video we are going to discuss about the human rights. हर एक human अपने लाइफ को एंजॉय करना चाहता है। एक human को अपने लाइफ एंजॉयबल बनाने के लिए उसे rights चाहिए एंड फ्रीडम चाहिए। rights का मतलब होता है हक चाहिए, फ्रीडम का मतलब होता है उसे आज़ादी चाहिए। जैसे आप अपने घर पे हो, सपोज आपके पापा ये बोले कि आज से तुम कुछ भी कर सकते हो, हम आपको कोई काम पे नहीं टोकेंगे। ये तो हो गई फ्रीडम वाली बात, मतलब आपको फ्रीडम दे कि आप कुछ भी कर सकते हो। सेकंड, आपके पापा ये भी बोले कि आज से हमको पैसे वैसे मत मांगना, डायरेक्ट तिजोरी से जाके जितना पैसा तुम्हें चाहिए वो ले आना। तो यहीं पे आपको हक भी दिए कि आप अपने घर की तिजोरी को एक्सेस कर सको। तो जब आपके घर पे आपको फ्रीडम भी मिला और rights भी मिला तो आपको कैसे लगेगा? आप अपने लाइफ को बहुत ही एंजॉय करोगे, क्योंकि एक human का एक नेचर है कि जब हमको हक मिल जाता है और फ्रीडम मिल जाता है तो हम अपने लाइफ को बहुत ही एंजॉय करते हैं। सो ये तो हो गई घर वाली बात, मतलब ये सारे जो रूल रेगुलेशन है ये आपके घर तक ही सीमित है। Human rights हैं जो गवर्नमेंट ने दिए हैं ताकि हर एक human अपनी सोसाइटी पे रह के अपने लाइफ को एंजॉय कर सके। इसी बात को ध्यान में रखते हुए, इसी एंजॉय को ध्यान में रखते हुए ऑन दिसंबर 10 1948 को जनरल असेंबली ऑफ द यूएनओ ने कुछ बेसिक rights को डिक्लेयर किए और उसी डिक्लेरेशन को हम लोग कहते हैं universal declaration of human rights. ये rights क्यों बनाए गए हैं? ताकि एक human का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके। Human rights जो है वो बहुत ही बेसिक rights है, मतलब एक बहुत ही नॉर्मल rights है जो सभी के पास होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट आपको बोले कि ताजमहल पे जो मार्बल है जो आपको अच्छा लगा तो वो आप खोद के ले आ सकते हो। ऐसे कोई बड़ी-बड़ी बातें आपको नहीं ब-, बोलेंगे, मतलब ऐसे, मतलब ऐसे इलीगल वाली हक आपको नहीं देंगे। बहुत ही बेसिक हक दिए हैं, मतलब जो एक human के पास होना चाहिए। नेक्स्ट है यहीं पे कि human, human rights are basic rights and freedom है, मतलब, अ, गवर्नमेंट ने आपको कुछ बेसिक फ्रीडम दिए हैं, कुछ बेसिक rights दिए हैं जो बिलोंग टू एवरी पर्सन, मतलब ये सारे पर्सन के पास है। यहीं पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, मतलब कौन सा जात है कौन सा धर्म है, यहीं पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। बस यही देखा जाता है कि आप एक human हो या नहीं। यहीं पे आप डिसेबल पर्सन को भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो भी पहले एक human है, उसके बाद वो डिसेबल्ड है। सो human rights जो है बहुत ही बेसिक rights और बेसिक फ्रीडम है that belong to every person from birth to death. मतलब जब आप पैदा हो जाते हो Human rights आपके ऊपर लागू होना स्टार्ट हो जाते हैं from birth to death. Next है आपका, ये सारे, अ, Human rights हैं। मैं यहीं पे बस तीन एग्जांपल को दी हूँ, बहुत सारे Human rights हैं। हम अब उस, अ, सारे Human rights को fundamental rights के अंडर पढ़ेंगे। तो यहीं पे बस मैं तीन एग्जाम्पल दी हूँ, जैसे राइट टू इक्वालिटी, मतलब।
लॉ के सामने सबको इक्वल है, मतलब कोई अगर अमीर आदमी कोई जुर्म किया है और गरीब आदमी अगर जुर्म किया है तो उसके मतलब लॉ के सामने दोनों को एक ही टाइप के पनिशमेंट मिलेंगे। वहीं पे ये नहीं देखा जाएगा कि अमीर है तो उसको थोड़ा कम पनिशमेंट देंगे। लॉ के सामने सबको इक्वल है। तो देखो ये सारे Human rights हैं, मतलब एक लाइफ, मतलब एक human अपनी लाइफ को अच्छे से गुजार सकता है, एक एंजॉय से गुजार सकता है, इसीलिए Human rights दिए गए हैं। नेक्स्ट है आपका राइट टू फ्रीडम, मतलब आपको फ्रीडम है, मतलब आप कुछ बोल सकते हो, आप अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सकते हो। जैसे कोई नेता वेता कुछ बोलते हैं तो उनका पुतला जलाते हैं, तो ये एक बेसिक हक सबको दिए गए हैं कि जो आपको अच्छा नहीं लगा तो आप अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सको। पर सारे जो Human rights हैं उसके नेचर के बारे पे जब आपको पता चलेगा तब आपको ठीक से समझ में आएगा कि बेस जो असली जो Human rights वो क्या होते हैं। नेक्स्ट है आपका राइट टू education, मतलब यहीं पे सारे बच्चों को ये हक दिया गया है कि आप पढ़ सकते हो, यहीं पे ऐसे कोई जात वात का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। तो ये सारे Human rights हैं। नेक्स्ट है देखो कि मीनिंग ऑफ Human rights, ये Human rights का मीनिंग क्या है? This are the moral claims, मतलब मोरल क्लेम्स होता है जो inalienable एंड इनहेरेंट होता है, मतलब कोई आपसे छीन नहीं सकता और ये इनहेरेंट होते हैं, मतलब वो बचपन से ही वो आपके साथ है। Okay, in all individual by virtue, मतलब यहीं पे कोई भी caste, colour, sex, cultural difference को नहीं देखा जाएगा, बस एक ही चीज़ को देखा जाएगा कि आप एक human हो या क्या हो। Human है तो ये सारे आपके पास होंगे। This claims are articulated and formulated in what is today known as human rights, मतलब ये एक जगह पे आर्टिकुलेट करके, एक फॉर्मुलेट करके लिखा गया है जिसके हम, जिसको ही हम लोग कहते हैं Human rights। Human rights को कभी-कभार हम लोग fundamental rights भी कहते हैं, बेसिक rights भी कहते हैं, इनहेरेंट rights भी कहते हैं, natural rights and birth rights. Okay, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं। सो, अभी हम लोग पढ़ेंगे नेचर ऑफ Human rights, मतलब Human rights के नेचर क्या क्या है। जैसे आपको कोई बोला कि आपका नेचर क्या है तो आप बोलते हो मैं नहीं बहुत इमोशनल हूँ, मैं बहुत गुस्से वाली हूँ। तो वैसे ही Human rights के नेचर क्या क्या है। तो पहला हमारा नेचर है human rights are inalienable. Inalienable पे बस आप एक ही वर्ड याद करो, इनहेरेंट। इनहेरेंट मतलब बचपन, मतलब जब पैदा हो गए तभी से ये Human rights आपके साथ है। Okay, human rights are conferred on an individual to the very nature of the existence. This are inherent in all individual, सभी के पास है, irrespective of the caste creed. यहीं पे कोई जात धर्म नहीं देखा जाता है, पैदा हो गए तो ये सारे Human rights आपके साथ है। Human rights are conferred to an individual even after his death, मतलब एक, अ, जब इंडिविजुअल मर भी जाता है तो वो उसके बाद भी कुछ कुछ Human rights हैं। जैसे कोई मर गया तो उसको जलाते हैं, मतलब उसका जो सेरेमनी होता है वो करते हैं, वो जो फ्यूनरल सेरेमनी होता है वो एक human का एक rights है। ओके, नेक्स्ट आपका The second nature is your human rights are essential and fundamental. Human rights बहुत ही एसेंशियल है, बहुत ही ज़रूरी है हमारी सोसाइटी के लिए। अगर Human rights अगर नहीं रहेंगे तो एक human अपनी सोसाइटी पे अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर सकता है। सो, अगर Human rights अगर नहीं रहेंगे तो हमारी सोसाइटी की जो स्थिति है वो बहुत ही डिप्लोरेबल हो जाएगी, मतलब बहुत ही बुरी हो जाएगी। And there would be chaos all around, मतलब चारों तरफ खलबली मच जाएगी। Human rights are necessity for the upliftment of the people. Human rights बहुत ही ज़रूरी है एक human की लाइफ को इम्प्रूवमेंट करने के लिए। Third point is your human rights are irrevocable, मतलब ये जो Human rights हैं वो कोई भी आपसे छीन नहीं सकता, कोई पावर कोई अथॉरिटी ये Human rights आपसे छीन नहीं सकता है। Fourth point is your human rights are inherent, मतलब ये बचपन से ही आपके पास है, ऐसा नहीं कि ये कहीं से आप भाड़े पे लाए हो, ये बचपन से ही आपके पास है। Fifth point is your human rights are dynamic, मतलब ये स्थिति के हिसाब से वो चेंज भी हो सकता है। मतलब कोई अगर human अगर rights है और आजकल के सिचुएशन पे ये वो मतलब वो पॉसिबल नहीं है, तो उस स्थिति के हिसाब से आप उस Human rights को चेंज भी कर सकते हो, मतलब वहीं पे कुछ आप मॉडिफिकेशन ले आ सकते हो। Six point is human rights are not absolute, मतलब सभी जो Human rights जो आपको दिए गए हैं सारे के कुछ कुछ लिमिटेशन है, मतलब आप उस लिमिटेशन मतलब थोड़ा कुछ दायरे पे आपको रहना चाहिए। जैसे आपको ये आपको हक दिया है गया है कि राइट टू स्पीच, मतलब आप अपने ओपिनियन को बोल सकते हो, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप कोई मतलब किसी को बुरा बोलोगे, मतलब किसी के मतलब मान सम्मान को ठेस पहुंचाने वाली बात करोगे। सारे rights का एक एक लिमिटेशन है, इसीलिए यहीं पे लिखा गया है this rights are not unbridled, मतलब ये सारी चीज़ें एक एक लिमिटेशन पे है। जैसे मैं आपको एक पहला वाला एग्जांपल देखिए, आपके पापा ये बोले कि आप, आप आज से हमको मत पूछना, तिजोरी से जाके जितना पैसा आपको चाहिए ले आना, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरी घर की प्रॉपर्टी बेच दोगे और अपनी लाइफ को एंजॉय करोगे। सारे rights, सारे फ्रीडम का एक एक लिमिटेशन है, इसलिए यहीं पे बोला गया कि human rights are not absolute. Okay, so last point is your human rights, last point तो नहीं है, सेवन पॉइंट है Human rights आर यूनिवर्सल, मतलब ये सभी के पास है, यहीं पे आपको कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं मिलेगी। अगर human है तो ये सारे rights आपके ऊपर लागू होते हैं। Last point is your human rights are connect connected with the dignity, मतलब human जो rights है वो एक व्यक्ति के सम्मान के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे पहले ज़माने पे वो अछूत वाली चीज़ें थी, मतलब अनटचेबिलिटी थी, मतलब छोटी जात को अगर आप छू लोगे तो वहीं पे बहुत बुरा भला होता था। और ऐसे मतलब था एक कुआँ था, तालाब था कि यहीं पे ये अपर caste वाले यूज़ करेंगे, ये जो तालाब है ये लो caste वाले यूज़ करेंगे, वो पहले ज़माने पे होता था। और वहीं पे बहुत लोगों के सम्मान को ठेस भी पहुंचता था। आप खुद भी सोचो, अगर आप मतलब कोई आप कोई लोअर caste से जाके बोलोगे कि तुम ये नहीं कर सकते, तुम ये नहीं कर सकते, तो उसको कितना बुरा लगेगा।
तो एक मान सम्मान को बचाने के लिए, एक व्यक्ति का सम्मान बचाने के लिए ही ये human rights दिए गए हैं। जैसे आजकल के ज़माने पे आज वो आप आ, मतलब वो अछूत वाली चीज़ें अगर आप किए, मतलब ये बोले किसी को कि तुम मत छुओ, तुम ये मत करो, तुम छोटे जात के हो, तुम मंदिर मत जाओ, ये काम करोगे तो एक चीज़ तो गारंटी है कि आप जेल जाओगे। तो आजकल के ज़माने पे आप वो सारी चीज़ें नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो सारी आपके बेसिक rights पे, मतलब वो human rights पे आ चुके हैं कि मतलब अनटचेबिलिटी आजकल के ज़माने पे नहीं है। सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.